सरल आकृतियों के घेरे, भाग एक, boundary of simple shapes, part one. इस वीडियो में आप जानेंगे कि घेरा क्या होता है और किसी आकृति के घेरे को क्यों और कैसे नापा जाता है।
पापा मेरे साथ खेलने चलो।
बस जरा ये हिसाब लगा लूँ, फिर तुम्हारे साथ चलूँगा।
आप किस चीज़ का हिसाब लगा रहे हो?
अपने खेतों के घेरे की लंबाई पता लगाने की कोशिश कर रहा हूँ।
घेरे की लंबाई? ये घेरा क्या होता है?
फिर तो घेरे की लंबाई पता लगाने में तुम ही मेरी मदद कर दोगे। बैठो, फिर बताता हूँ।
बैठ गया, अब बताइए।
किसी आकृति के सभी तरफ़ की रेखा जो आकृति की सीमा बाउंड्री बताती है, उस आकृति का घेरा कहलाती है।
मैं समझा नहीं।
मैं तुम्हें खेत का घेरा दिखाता हूँ, फिर तुम्हें आसानी से समझ में आ जाएगा। देखो, ये हमारा खेत है। देखो, इस खेत के चारों तरफ़ की रेखा यह है। यह रेखा इस खेत की सीमा को बता रही है, इसलिए ये रेखा इस खेत का घेरा हुई। अब समझे?
हाँ, अब समझ गया। किसी आकृति की सीमा को उसका घेरा कहा जाता है।
हाँ, और मैं इस खेत के घेरे की लंबाई पता कर रहा हूँ।
ये तो आसान है। आप इस घेरे के सभी तरफ़ की रेखाओं की लंबाई को जोड़ दीजिए, घेरे की लंबाई पता लग जाएगी।
मैं तुम्हें इन सभी रेखाओं की लंबाई बता देता हूँ। तुम घेरे की लंबाई पता लगाकर मुझे बताओ।
ठीक है, बताइए सभी रेखाओं की लंबाई।
इस रेखा की लंबाई है 9 मीटर। इस ऊपर वाली रेखा की लंबाई भी 9 मीटर है। नीचे वाली रेखा की लंबाई है 21 मीटर और इस तिरछी तरफ़ की रेखा की लंबाई है 15 मीटर।
ठीक है, अब मुझे सभी रेखाओं की लंबाई पता चल गई है। अब इनको जोड़कर मैं इस खेत के घेरे की लंबाई पता लगा लूँगा। 9 मीटर में 9 मीटर जोड़ा तो उत्तर आएगा 18 मीटर। 18 मीटर में 15 मीटर जोड़ा तो उत्तर आएगा 33 मीटर और 33 मीटर में 21 मीटर जोड़ा तो उत्तर आएगा चौवन मीटर। इसका मतलब हुआ कि इस खेत का घेरा चौवन मीटर का है।
हाँ रेयांश, तुमने बिल्कुल सही बताया है,
सही तो बताया है, लेकिन आप इस खेत के घेरे की लंबाई क्यों पता लगा रहे हैं?
क्योंकि खेत में फ़सल की सुरक्षा के लिए खेत के घेरे पर कंटीला तार लगाना है।
जिससे जानवर फसल को खराब ना कर पाएं।
कंटीला तार लगाने के लिए खेत के घेर की लंबाई निकालने की क्या जरूरत है? वो तो आप ऐसे भी खरीद सकते हैं।
रेयांश बेटा, बिना खेत के घेरे की लंबाई जाने बिना तार खरीदने पर या तो छोटा तार आएगा या फिर लंबा तार आएगा। छोटा तार लिया तो फिर दोबारा तार खरीदना पड़ेगा और लंबा तार लिया तो बाकी बचा हुआ तार काम नहीं आएगा।
इसका मतलब ये हुआ घेरे की लंबाई बहुत उपयोगी नाप है। जैसे आपने बताया कि खेत के घेरे की लंबाई पता करके आप सही नाप का तार खरीद सकते हैं। इसी तरह और कौन-कौन से काम हैं जहां घेरे की लंबाई नापने की जरूरत पड़ती है?
घेरे नापने की जरूरत कई कामों को करने के लिए होती है। जैसे अगर मेजपोश के चारों तरफ एक लेस लगानी हो तो हमें मेजपोश के घेरे को नापना होगा। रेस ट्रैक में जहां गाड़ियां या इंसानों की दौड़ होती है, वहां भी ट्रैक के घेरे को नापना जरूरी होता है। दरवाजों के घेरे पर भी एक खास तरह की लकड़ी लगाई जाती है, उसके लिए भी घेरे को नापना जरूरी होता है।
समझ गया। चलो ना, अब मेरे साथ पार्क में चलो।
हाँ चलो, क्या तुम्हें पता है कि पार्क के घेरे पर भी ग्रिल लगाई गई है, जिसके लिए पार्क के घेरे को नापा गया होगा।
आज आपने सीखा कि घेरा क्या होता है, घेरे की लंबाई को नापना क्यों जरूरी होता है और घेरे की लंबाई को कैसे नापा जाता है।